एपिसोड की शुरुआत में दिखाते हैं कि दो फैमिली वाले मीटिंग कर रहे होते हैं, लेकिन तभी वहाँ पर यूनतियन आकर उन लोगों पर हमला कर देता है और हमला करके जख्मी करने के बाद वो फैंग को बुलाता है, जो कि आकर उन लोगों को चोट को ठीक कर देता है और वो लोग उसके तरीके को देखकर समझ जाते हैं कि वो मिस्ट्री ग्रेड का फार्मासिस्ट है। उनका पावर देखकर वो लोग काफ़ी ज़्यादा पोलाइटली पूछने लगे होते हैं कि हमारे हम्बल रेसिडेंस में आपका आने का क्या पर्पस है। फैंग कहता है कि आप लोगों को इतना ज़्यादा नर्वस होने की जरूरत नहीं है, हम सिर्फ ये पूछना चाहते हैं कि जबकि आप लोगों को पता ही है कि शू फैमिली इबारा के सिटी को डोमिनेट करना चाहते हैं, लेकिन फिर भी आप लोग एक साथ मिलकर उस पर काउंटर अटैक क्यों नहीं कर रहे हैं। दो फैमिली का फैमिली हेड दो फैंग कहते हैं कि ऐसा नहीं है कि हम दोनों हाथ मिलाना नहीं चाहते हैं, बल्कि बात यह है कि हम दोनों एक साथ मिलकर भी उसे हरा नहीं पाएंगे। यूनतियान चौंकते हुए पूछता है क्या शू फैमिली सच में इतना ज़्यादा पावरफुल हो गया है। वो बताते हैं कि उनके पास ऑलरेडी तीन मार्शल स्पिरिट के लेवल का वॉरियर है और शू यून, शू होंग और पैट्रियट Shu you already martial spirit के पीक पर पहुंच गए हैं। और काफी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट होकर आगे बताता है कि सिर्फ यही नहीं बल्कि उन लोगों ने पूरे मिलिट्री को भी अपने अंदर में ले लिया है और कुछ ही सालों में उनका संख्या को बढ़ाकर साठ हजार तक पहुंचा दिए हैं। तो अब आप ही लोग बताइए कि हम लोग उनसे फाइट कैसे कर सकते हैं। ये सुनकर यूनतियान कहते हैं कि शू फैमिली के पास सच में काफी ज़्यादा हिम्मत आ गया है। ये बोलकर वो उसे प्रिंस ऑर्डर का टोकन देते हुए कहता है कि तुम जाकर सी फैमिली के हेड को बुलाकर लेकर आओ, मेरे पास तुम दोनों के लिए इंपॉर्टेंट काम है। प्रिंस के टोकन को देखकर दू फैंग काफी ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है और उसे बुलावा भेज देता है। इसके कुछ देर के बाद सी फैमिली का पैट्रिज आकर उन्हें ग्रीट करता है। यूनतियान उसे खड़े होने के लिए बोलकर कहता है कि लगता है कि इबारा के सिटी का पूरा का पूरा ट्रुप्स को शू फैमिली ने अपने कब्जे में कर लिया है, इसलिए शू फैमिली को एलिमिनेट करने से पहले हमें सबसे पहले आर्मी से डील करना पड़ेगा। ये बोलकर वो उनसे पूछते कि क्या तुम दोनों इबारा की आर्मी के सभी जनरल को मेरा प्रिंस ऑर्डर का यूज करके एक ही दिन में अपने लोगों से रिप्लेस कर सकते हो क्या? ये सुनकर वो दोनों काफी ज़्यादा एक्साइटेड होकर कहते हैं हाँ बिल्कुल कर सकते हैं। इसके बाद रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वो दोनों अपने रेंटल हाउस में चले गए होते हैं और फैंग उसे हील करते हुए पूछता है कि आप अभी अपने पूरे स्ट्रेंथ में नहीं है क्या? यूनतियान कहता है हाँ, बॉडी का हीट पॉइजन को सप्रेस करने की जरूरत पड़ता है उस एनर्जी से, लेकिन आपके ट्रीटमेंट से अब मैं मार्शल स्पिरिट का पीक लेवल जितना पावर का यूज कर सकता हूँ। ये सुनकर फैंग सोचते हैं कि इसका मतलब ये शू के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मैन के बराबर है, इसलिए हमारा जीतने का कोई चांस है ही नहीं। अगर शू फैमिली को डिस्ट्रॉय नहीं किया गया तो मुझे डर है कि जब टाइम आएगा तो क्योंग फैमिली। इतना सोचकर वो उससे कहते हैं कि अगर उस पॉइजन को सिर्फ सप्रेस करने की बात है तो ये बोलकर वो लोटस मेडिसिन किंग को उसे बीज दे देता है। मेडिसिन किंग को देखकर यूनतियान काफी ज़्यादा हैरान हो जाता है और उससे पूछता है क्या मैं जो सोच रहा हूँ ये वही है ना? फैंग कहता है हाँ आप बिल्कुल सही गेस किए हैं। यूनतियान कहते हैं कि इससे तो अब मुझे मेरे एनर्जी को पॉइजन को सप्रेस करने में बर्बाद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उतना वैल्यूएबल आइटम देने के लिए वो उसे thanks कहता है और आगे कहता है कि कल वेडिंग में एक गुड शो देखने के लिए तैयार हो जाइएगा। फैंग कहता है लेकिन क्योंग फैमिली तो अभी तक आया ही नहीं है, क्या वो लोग अपनी इज्जत का केयर नहीं करते हैं क्या? यूनतियान कहते हैं कि इस पॉइंट पर क्या आपको लगता है कि शू फैमिली वाले क्योंग फैमिली का केयर करेंगे?
ये सुनकर फैंग काफ़ी ज़्यादा हैरानी के साथ कहता है कि क्या होगा अगर लिंगियर खतरे में पड़ गई तो। यूनतियान सोते हुए कहते हैं कि आप ज़्यादा चिंता मत कीजिए, मैं उस लड़की को बचाने में आपका हेल्प जरूर करूंगा। इसके बाद कल का सीन दिखाया जाता है जहां पर उसका ग्रैंड वेडिंग स्टार्ट होने वाला होता है और वहीं पर लिंगियर को दिखाते हैं जो कि खुद को मारने की तैयारी कर रही होती है, लेकिन तभी वहाँ पर शू हुन आकर उसे रोकते हुए कहता है ये तुम क्या कर रही हो। उसे देखकर वो उसे धमकाते हुए कहते हैं कि मैं मरने के लिए तैयार हूँ, लेकिन तुमसे शादी करने के लिए कभी भी नहीं तैयार होंगी। ये सुनकर शू हुन काफ़ी ज़्यादा एरोगेंट होकर कहता है कि ज़्यादा सेमलेस मत बनो, तुम मेरी बात को ध्यान से सुनो, तुम्हारा फैमिली का फेट तुम पर डिपेंड करता है, ये शादी तो होकर ही रहेगा, तुम चाहो या फिर ना चाहो, बाद में मुझे वार्निंग ना देने के लिए ब्लेम मत करना। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। ये देखकर वो चाकू को छोड़कर रोने लगती है। इसके बाद हॉल को दिखाते हैं जहाँ पर सभी गेस्ट आकर सिटी लॉर्ड को कॉन्ग्रेचुलेसन करना स्टार्ट कर दिए होते हैं और तभी एक सर्वेंट आकर लॉर्ड को बताता है कि सी और दो फैमिली के हेड आ गए हैं। ये सुनकर वो उन लोगों को अंदर आने के लिए इन्वाइट भेजता है, इसलिए उन लोगों को इन्वाइट कर दिया जाता है। उनके साथ दो और लोगों को आता देखकर और कोई भी गिफ्ट ना देकर वहां पर ऑकवर्ड साइलेंस हो गया होता है। ये देखकर लॉर्ड उनका welcome करते हुए सोचता है कि कोई भी कंग्रेचुलेटरी गिफ्ट नहीं लाया है और उसके साथ साथ दो फालतू के लोगों को भी लेकर आ गया है, क्या ये लोग मुझे जानबूझकर एम्बेरस करने की कोशिश कर रहे हैं क्या। वहीं पर वो दोनों आकर उसे कॉन्ग्रेचुलेसन बोलकर मॉक करते हुए कहते हैं कि कितनी दुख की बात है कि हम दोनों फैमिली इतना ज़्यादा गरीब है कि गिफ्ट को भी खरीदने का पैसा हमारे पास नहीं था। मैं आशा करता हूँ कि लॉर्ड इस इशू को ज़्यादा ना खींचे। वहीं पर वो अपने गुस्से को दबाते हुए कहता है नहीं नहीं, आप लोग आ गए हैं, वही हमारे लिए बहुत ही ऑनर की बात है। ये बोलकर वो उन्हें बैठने के लिए इन्वाइट करते हुए सोचता है कि ज़्यादा चिंता मत करो, तुम लोग बस कुछ ही देर के मेहमान हो। वो लोग जाकर बैठकर बातें करना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन तभी फैंग वाइन को स्मेल करता है तो उसे पता चल जाता है कि उसके अंदर जहर है, इसलिए वो उन लोगों को ना पीने के लिए बोल देता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बाकी के लोग पी लेते हैं। ये देखकर शू यू काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहा होता है, लेकिन तभी उसकी नज़र फैंग के टेबल पर चली जाती है, जहाँ पर यह देखकर वो थोड़ा सा चौंक गया होता है कि वो लोग नहीं पिए हैं। तभी वहाँ पर न्यूलीवेड्स आने लगे होते हैं जिनका काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से welcome हो रहा होता है। उन्हें देखकर दू और सी अपना प्लान को एग्जीक्यूट करना स्टार्ट कर देते हैं और उस वेडिंग को रोकने लगते हैं। ये देखकर छूजू चिल्लाने लगा होता है कि आखिर ये तुम लोग क्या करने की कोशिश कर रहे हो। छी जिन कहते हैं कि आप गलत मत समझिए, हमारा कोई गलत इरादा नहीं है, ये शादी तो हो सकती है लेकिन ब्राइड को बदलने की जरूरत है, क्योंकि जबरदस्ती किसी से उसकी मर्जी के खिलाफ शादी करना गलत है। ये सुनकर सभी लोग चौंक जाते हैं और बातें करने लगते हैं कि ये सब क्या हो रहा है। वहीं पर शूजू चिल्लाते हुए कहते हैं कि तुम अपनी कब्र क्यों खोद रहे हो। ये सुनकर चीफ कमांडर सी जिन पर हमला करने के लिए चला जाता है, लेकिन सी जिन उसी को ही पीटते हुए कहता है कि क्या इबारा की सिटी का चीफ कमांडर सिर्फ यही कर सकता है। वहीं पर ये देखकर शू कभी भी समझ में नहीं आ रहा होता है कि आखिर सी जिन को इतना सारा हिम्मत मिल कहाँ से रहा है, कहीं उसका ताकत वो ओल्ड मैन तो नहीं है ना। जब से वो ओल्ड मैन एंटर किया है मैं उसका पावर लेवल को देख नहीं पाया हूँ। ये सोचकर वो अपने लोगों को कोई भी मूव ना चलने के लिए बोलता है। वहीं पर फैंग जाकर लिंगर से गले लगता है और वहीं पर वो काफी ज़्यादा इमोशनल हो गई होती है। वहीं पर ये देखकर शू यून चिल्ला रहा होता है कि कौन हो तुम और मेरा ब्राइड को छूने की आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई। फैंग कहता मैं वही हूँ जो कि इसे लेकर जाएगा।
ये सुनकर वो भड़क जाता है और उस पर हमला करने के लिए जाता है, लेकिन शू यू उसे रोक देता है और उससे नाटक करते हुए पूछता है, क्या ये सच है कि तुम उस लड़की से ज़बरदस्ती शादी कर रहे हो? ये सुनकर वो थोड़ा सा कंफ्यूज होते हुए कहते हैं कि आप ये क्या बोल रहे हैं, उससे तो हम दोनों नहीं मिलकर। उसका ये बात पूरा करने से पहले वो उसे थप्पड़ मारते हुए कहता है कि बोलने से पहले कुछ सोच लिया करो, चलो जल्दी से उससे माफ़ी मांगो। ये बोलकर वो लिंगियर से माफ़ी मांगते हुए कहते हैं कि रूड होने के लिए मुझे माफ़ कर देना और मैं अपने बेटे को अच्छे से सिखा नहीं पाया उसके लिए भी माफ़ कर देना। उसका ऐसा बर्ताव देखकर सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो गए होते हैं। वहीं पर लिंगियर उससे पूछ रही होती है कि क्या तुम यहाँ पर मुझे बचाने के लिए आए हो? वो कहता हाँ मैं तुम्हें वापस लेकर जाने के लिए आया हूँ। ये सुनकर वो घबराते हुए कहते नहीं वापस चले जाओ, यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा खतरा है। वो उसका आंसू पोंछते हुए कहते हैं कि तुम ज़्यादा चिंता मत करो, मेरे रहते हुए तुम्हें कोई भी चोट नहीं पहुँचा सकता है। ये बोलकर वो लॉर्ड से पूछता है कि अब मैं इसको लेकर जा सकता हूँ? लॉर्ड कहता है हाँ ऑफकोर्स तुम उसे लेकर जा सकते हो, कल मैं खुद ही आपके घर में जाकर आपसे पर्सनली माफ़ी मांगूंगा। तभी यून चैन उससे कहते हैं कि उसे रेस्ट करने के लिए भेज दीजिए, हम लोग आखिरी काम खत्म करके आते हैं। इसके कुछ देर के बाद उनका एक सर्वेंट आकर शूयू को बताता है कि इबाराकी सिटी का आर्मी शू मेंशन को घेर लिए हैं। ये सुनकर वो काफी ज़्यादा चौंक जाता है और कहता है कि वो मेरा शू फैमिली का आर्मी है, हमारे साथ ही ऐसा कैसे कर सकता है? शी जन हंसते हुए कहते हैं कि कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, शाइलाम किंगडम का आर्मी कब से तुम्हारा फैमिली का आर्मी बन गया है? ये बोलकर वो उसे प्रिंस ऑर्डर का टोकन दिखाते हुए कहता है कि प्रिंस के सामने नील नहीं करने का आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हो रही है? वो देखकर शूयू काफी ज़्यादा शॉक्ड हो गया होता है। वहीं पर सीजन बाकी के लोगों से कहता है कि क्या तुम लोग जीना नहीं चाहते हो क्या, अभी तक खड़े क्यों हो? ये सुनकर वो सभी के सभी लोग झुककर प्रिंस को ग्रीट करना स्टार्ट कर देते हैं। ये सब देखकर शूयू सोचते कि फिर से हुआ फैमिली आ गया है, लगता है कि आज हमारा भागने का सारा रास्ता बंद हो गया है, लेकिन मैं भी हार मानने वालों में से नहीं हूँ। ये सोचकर वो सबसे कहते हैं कि जल्दी से उठ जाओ, जो वाइन तुम लोगों ने पिया था उसमें जहर था, अगर एंटीडोट नहीं लोगे तो एक दिन के अंदर में तुम सभी लोग मारे जाओगे। ये सुनकर वो सभी लोग काफी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं, लेकिन तभी एक बंदा कहता है कि ज़्यादा मत डरो। ये बोलकर वो खुद को हील करने की कोशिश करता है लेकिन मारा जाता है। ये देखकर वो सभी के सभी लोग काफी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं और सोच लेते हैं कि अब वो लोग नहीं बचेंगे। उसको मरते हुए देखकर यूनतियान सोचता है कि ये पॉइजन बिल्कुल वैसा ही है जैसे कि मुझे दिया गया था। शैडो टेम्पल वाला पॉइजन शू यू के हाथों में आ गया है, लगता है कि अब मेरा साइलम किंगडम को शू फैमिली की जरूरत नहीं है। वहीं पर शू यू उन लोगों से कहते हैं कि अगर तुम लोगों को एंटीडोट चाहिए तो इन्हें खत्म कर दो और जो पहले मारेगा उसे सबसे पहले एंटीडोट मिलेगा। ये सुनकर काफी सारे लोग उन पर हमला करने के लिए जाने लगते हैं। वहीं पर मौके का फायदा उठाकर शू फैमिली वाले भागने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन वहीं पर यूनतियान सिर्फ अपना ऑरा का ही यूज करके सभी लोगों को रोक देता है और शू फैमिली के भागने से पहले ही उन लोगों पर भी हमला कर देता है। इसके बाद शाम का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर शू फैमिली वाले का काम तमाम हो गया होता है और बाकी के फैमिली को फैंग डिटॉक्सीफाई कर दिया होता है। इसके बाद आगे क्या करना है उसका ऑर्डर वो लोग यूनतियान से मांगते हैं। यूनतियान कहते हैं कि जो लोग शू फैमिली के साथ कोलाइड किए थे वो लोग मार दिए जाएंगे और जो लोग इस रिबेलियन में पार्टिसिपेट नहीं किए थे या शू फैमिली की मजबूरी में थे वो लोग तुम दोनों को ज्वाइन कर लेंगे। तभी वहां पर एक सर्वेंट आकर उन्हें रिपोर्ट करते हैं कि शू फैमिली का एक और रिप्रेजेंटर को पकड़ लिया गया है। ये सुनकर वो लोग उसे देखने चले जाते हैं जहां पर वो और कोई नहीं बल्कि क्योंग फैमिली होता है। उनकी बातों को सुनकर दू और सी कहते हैं कि गुस्सी सिटी काफी ज़्यादा दूर है, यहाँ पर तीन दिन में आना इम्पॉसिबल है। इसका सिर्फ एक ही मतलब है कि ये लोग शू फैमिली के बारे में पहले से ही जानते थे और उन्हें ज्वाइन करना चाहते थे, इसलिए वो लोग उसे जेल में डालने के बारे में कहते हैं। लेकिन तभी वहां पर यूनतियन आकर उन लोगों को रोक देता है और जल्दी से उन्हें अनटाई करने के लिए कहता है।
इसके बाद उसी रेंटल हाउस को दिखाते हैं जहाँ पर लिंगियर सो रही होती है और फैंग उसका कैरेस कर रहा होता है। तभी वहाँ पर उसके ग्रैंडफा आते हैं और लिंगियर से कहते हैं कि हम तुम्हें वापस ले जाने आए हैं। ये सब देखकर फैंग सोच रहा होता है कि अगर मैं हुआ यूनतियान से नहीं मिला होता और मेडिसिन ढूंढने के लिए इबाराकी नहीं आता तो मैं तो क्योंग फैमिली का फेट को भी इमेजिन नहीं कर सकता हूँ। इस बार यूनतियान का सपोर्ट के कारण सब कुछ ठीक हो गया है, लेकिन एक साल के बाद जब यूनतियान का सपोर्ट मेरे पास नहीं रहेगा तब क्या होगा। स्ट्रेंथ, मुझे और ज़्यादा ताकत चाहिए और मैं जल्द ही उस ई क्रिस्टल को भी ले लूँगा। और उसका यही बोलने के साथ यहीं पर इस एपिसोड की एंडिंग हो जाती है। इस वीडियो में सौ कमेंट का टारगेट रखता हूँ, देखते हैं कि आप लोग पूरा कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते हैं। तो मिलता हूँ कल इसी वक्त अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ गुड डे।